कोरोना महामारी से जंग लड़ रही दुनिया इन दिनों एक और खतरनाक बीमारी से जूझ रही है और वो है सोशल मीडिया पर चल रही फेक खबर की बीमारी। सोशल मीडिया पर एक नई खबर वायरल हो रही है। कभी कोरोना को लेकर अफवाह फैलाई जा रही है तो कभी किसी और बात को लेकर सोशल मीडिया पर फेक खबरें चलाई जा रही हैं। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक फोटो वायरल हो रहा है जिसमें अमेरिका के राष्ट्रपति donald trump की तस्वीरें दिखाई दे रही हैं। हैरानी की बात तो यह है कि सोशल मीडिया पर जो कवर शेयर किया जा रहा है वो Time Magazine का कवर, वो Time Magazine के नाम से शेयर हो रहा है। उसका फोटो में अमेरिका के प्रेसिडेंट donald trump को सबसे बेकार राष्ट्रपति का टाइटल दिया गया है। इस टाइटल के साथ ही इस मैगज़ीन के कवर पर donald trump के लिए कई सारे शब्द भी लिखे गए हैं। वो क्या लिखे हैं हम आपको बताते हैं। मैगज़ीन के कवर पर लिखा हुआ है डिवाइडर, लायर, रेपिस्ट, थीफ, हड़पने वाला, मैनिपुलेटर, कोलैबोरेटर, ट्रेटर। ये वही शब्द हैं जो इस मैगज़ीन के Cover Page पर donald trump के लिए लिखे गए हैं। लेकिन अगर इस तस्वीर को ध्यान से देखा जाए तो ये साफ हो जाएगा कि ये Time Magazine का Cover Page नहीं है। जी हाँ, राष्ट्रपति बनने से पहले donald trump एक बड़े बिजनेसमैन भी हैं और पहले कई बार वो Time Magazine के Cover Page पर दिखाई दे चुके हैं। अब तक देखा जाए तो कुल 32 बार ऐसा हुआ होगा जब ट्रंप को Time Magazine के Cover Page पर देखा गया। लेकिन हाल ही में जो Cover Page सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है, ऐसा कोई भी Cover Page Time magazine के किसी भी सेशन में नहीं छपा है। वहीं ध्यान देने वाली बात ये भी है कि Time Magazine के हर Cover Page पर ऊपर डेट लिखी हुई होती है, लेकिन ये जो Cover Page सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है, इसमें साइड में ऊपर की ओर कोई भी डेट नहीं लिखी हुई है, जो ये साबित करती है कि ये एक फोटोशॉप हुआ Cover Page है जिसे सोशल मीडिया पर फेक तरीके से फैलाया जा रहा है। इसलिए किसी भी तरह के Cover Page पर विश्वास करने से पहले या किसी भी खबर पर विश्वास करने से पहले उसकी सच्चाई जानें, फिर ही उस पर विश्वास करें। और जिस तरह कोरोना से दूर हैं, वैसे ही इन अफवाहों से भी दूर रहें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.